Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 31st of March 2021. तो गाइज आज है तारीख 31 मार्च 2021 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोग को ये चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोग को इस तरीके से चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, मतलब कि इस चैनल का लिंक है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिलते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है नीदरलैंड को, तो अच्छे से मैप में देखना और नीचे फिर आकर कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे आप लोग इसको लंबे समय तक याद रखने वाले हो। देखना कौन कौन सी कंट्री से अपनी बाउंड्रीज को शेयर करता है, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर ये लोकेटेड है। ओके, now आता है आज का हमारा सबसे पहला आर्टिकल, बात करता है कोविड के केसेस के बारे में। तो जैसा कि एज यूजुअल हम लोग इस आर्टिकल को डिस्कस करते हुए आ रहे हैं, कोविड के केसेस लगातार बढ़ रहे हैं। तो सेंटर ने बोला है ये एक बहुत बड़ी चिंता वाली बात बनती जा रही है धीरे धीरे। बहुत सारे स्टेट्स हैं जहां पर डेली बेसिस पे हाई नंबर ऑफ केसेस देखने को मिल रहे हैं और इंडिया ने पिछले 24 घंटे के अंदर 56,211 न्यू इन्फेक्शंस देखे हैं। तो आप देख सकते हो इस तरीके से जो है ये कोविड के केसेस लगातार बढ़ रहे हैं और यहाँ पर इन सब चीज़ों को देखते हुए हम लोग को एक अर्जेंटली एक्शंस लेने पड़ेंगे, जैसा कि टेस्टिंग को बढ़ाना पड़ेगा, वैक्सीनेशन को इंक्रीज़ करना पड़ेगा और साथ ही साथ लोगों को खुद भी ध्यान रखना पड़ेगा। जो गाइडलाइंस वगैरह पहले चल रही थी उनको फॉलो करना पड़ेगा, अदरवाइज़ जो है जैसे चीज़ें पहले हो रही थी वैसे हम लोग को आने वाले टाइम पे नज़र आने वाली हैं। ओके, तो ये था आर्टिकल, ज़्यादा कुछ नहीं है इसके अंदर, आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आपको एक आइडिया ज़रूर होना चाहिए। नाउ आते हैं अब यहाँ पर नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर क्या बात करी गई है, तो देखो म्यांमार के बारे में बात करी गई है। I hope आप लोगों को मालूम है म्यांमार के अंदर क्या सिचुएशन चल रही है। अब म्यांमार के बारे में तो बात करी जा रही है, लेकिन साथ ही साथ इंडिया को लेकर क्या बात करी जा रही है वो हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले आप देख पाओगे मणिपुर ने मणिपुर ने आप जो एक लेटर था उसको आप कह सकते हो विड्रॉ कर लिया है। तो जो मणिपुर गवर्नमेंट है, मणिपुर सरकार है, उन्होंने विड्रॉ कर लिया है एक लेटर जो इन्होंने पिछले सप्ताह इशू किया था। पिछले सप्ताह इशू किया था इन्होंने कि जो म्यांमार के नेशनल्स हैं वो जो बॉर्डर क्रॉस करके भारत के अंदर आ रहे हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर वो क्या करते, इनको आप वापस से जो है इनको भेज देते, वापस से डिपोर्ट कर देते, ठीक है। लेकिन अब क्या है कि जो मणिपुर है उसने अब यहाँ पर ये इस लेटर को विड्रॉ कर लिया है सरकार से। अब यहाँ पर क्या हो रहा है बेसिकली, देखो मैं क्या अब यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि म्यांमार के बारे में आप लोग पहले समझ लो क्या चल रहा है वहाँ पर, क्योंकि आगे और भी पेजेस पर ये ऐसे आर्टिकल आए हुए हैं म्यांमार के बारे में, तो वहाँ पे भी आप लोगों को समझना पड़ेगा। तो देखो म्यांमार के अंदर एग्जैक्टली क्या चल रहा है। म्यांमार के अंदर एक फरवरी की बात है, एक फरवरी को वहाँ पर हो गया था मिलिट्री कू, ठीक है। अब ये जो मिलिट्री कू है यानी वहाँ पर तख्ता पलट हो गया था और तब से जो है म्यांमार के अंदर चल रहा है मिलिट्री रूल, ठीक है। मिलिट्री अपना रूल कर रही है म्यांमार के अंदर, ओके। तो यानी कि मिलिट्री रूल कर रही है तो पहले एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड पॉलिटिकल पार्टी हुआ करती थी, लेकिन उस पॉलिटिकल पार्टी को हटा दिया गया है। नाउ अब वहाँ पर जो मिलिट्री रूल आ चुका है, मिलिट्री अपनी तरह से उसको रूल कर रही है। अब लोगों को ये चीज़ें पसंद नहीं है। लोग क्या कर रहे हैं, लोग जो है वहाँ पर पूरी तरह से प्रोटेस्ट कर रहे हैं इन चीज़ों को देखते हुए। लोग यहाँ पर कह रहे हैं हमें ये गवर्नमेंट, मिलिट्री गवर्नमेंट नहीं चाहिए, हम लोग को वापस से अपनी कंट्री के अंदर डेमोक्रेसी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे प्रोटेस्ट तो कर रहे हैं लोग, लोग सड़कों पर निकल रहे हैं, सड़कों पर मिलिट्री जो है संभाल रही है लोगों को, और आपस में इनके बीच में क्या हो रहा है, क्लैश हो रहा है, और उस क्लैश की वजह से काफ़ी लोगों की जान भी जा रही है, ठीक है। इस तरह की प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। नाउ अब यहाँ पर बैठ गया है लोगों के अंदर डर, तो म्यांमार से लोग क्या कर रहे हैं, वहाँ से निकल रहे हैं बाहर, और म्यांमार से निकलने के बाद इंडिया की साइड बढ़ रहे हैं, ठीक है, एज अ रिफ्यूजी बढ़ रहे हैं, यानी कि इंडिया में शरणार्थी की तरह यहाँ पर आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह की प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। तो I hope आप लोगों को ये क्लियर है। नाउ यहाँ पे हम लोग अगर बात करें, देखो ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो रही है। अभी यहाँ पर मणिपुर ने क्या करा, अपना लेटर को विड्रॉ कर लिया है। दूसरी तरफ अगर हम बात करें मिज़ोरम की, तो मिज़ोरम मतलब बहुत ज़्यादा यहाँ पे अलग तरीके से वर्क कर रहा है। मिज़ोरम का कहना यह है वो हेल्प करेगा इन म्यांमार के रेफ्यूजीज़ को, जो भी म्यांमार के लोग निकल कर आएंगे तो उनकी हेल्प करने वाला है। अभी हाल ही में आप लोगों को मालूम होगा जो हमारे यूनियन होम मिनिस्ट्री हैं, उन्होंने यहाँ पर बोला भी था कि जो भी रेफ्यूजीज़ आ रहे हैं, यानी कि जो भी म्यांमार से लोग आ रहे हैं शरण लेने के लिए यहाँ पर, तो उनको आइडेंटिफाई किया जाए और वापस से उनको भेज दिया जाए। लेकिन जो मिज़ोरम है, मिज़ोरम पहले भी आप कह सकते हो यहाँ पर उसने ये मुद्दा यहाँ पे उठाया था। मिज़ोरम ये जो होम मिनिस्ट्री का स्टेटमेंट है इसके बिल्कुल खिलाफ है। मिज़ोरम ने पहले भी बोला था कि यहाँ पर ऐसा नहीं करना चाहिए, इंडिया इतना बड़ा डेमोक्रेसी है, इंडिया को सपोर्ट करना चाहिए, जो भी लोग आ रहे हैं उनकी हेल्प करनी चाहिए। तो उन चीज़ों को देखते हुए जो मिज़ोरम की गवर्नमेंट है उन्होंने यहाँ पर प्लान किया है, वो लोग एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने वाले हैं, उनको एम्प्लॉयमेंट रोज़गार देने वाले हैं under the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, okay. तो इसके अंडर में जो है यहाँ पर ये एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करवाएंगे। और आप देख पाओगे ये भी बोला गया कि जो मिज़ोरम है वो पूरी तरह से ह्यूमैनिटेरियन स्टेप्स उठाने वाला है। जो भी म्यांमार में लोग इंजर्ड वगैरह हैं, जो भी आ रहे हैं, उन लोगों का क्या करा जाएगा, इम्फाल भेजा जाएगा, इम्फाल लेकर जाएंगे ताकि जो उनको ट्रीट करा जाए, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके की प्रॉब्लम्स आप कह सकते हो क्रिएट भी हो रही हैं और यहाँ पर मिज़ोरम जो है आप कह सकते हो साथ में खड़ा है। मिज़ोरम का कहना यह है कि म्यांमार की सपोर्ट करना चाहिए। तो आप इस तरीके से इंडिया के अंदर भी सेंटर और स्टेट के बीच में डिस्प्यूट देख सकते हो। एक तरफ सेंटर जो है होम मिनिस्ट्री, उनके द्वारा कहना यह है कि कि आपको सपोर्ट नहीं करना है, जो भी रेफ्यूजीज़ आ रहे हैं उनको वापस से भेजना है आइडेंटिफाई करके। और दूसरी तरफ मिजोरम जो स्टेट्स हैं, स्टेट सरकार का यहाँ पर कहना है कि नहीं, हम लोग को हेल्प करनी चाहिए। ओके, तो I hope आप लोगों को यहाँ पर ये पूरी सिचुएशन क्लियर हो गई होगी। नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ आते हैं यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। बात करी जा रही है Supreme Court to study if POCSO Act can be used against minors, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया है कि एग्जामिन करा जाए क्या कि जो पोक्सो एक्ट है, ये क्या एक्ट है मैं भी आप लोगों को बताऊंगा। जो पोक्सो एक्ट है हम लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं माइनर्स के लिए, ठीक है, जिनकी 18 ईयर है या फिर अंडर द 18 ईयर्स की एज है, उनके खिलाफ हम लोग यहाँ पर ये पोक्सो एक्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या सिचुएशन है, क्या क्रिएट हुआ है, ये सब मैं बात करूंगा इसके अंदर। सबसे पहले बात करते हैं ये पोक्सो एक्ट है क्या। इसकी फुल फॉर्म है protection of children from sexual offence. तो यहाँ पर ये जो एक्ट है आप देख पाओगे, इसको लाया गया था 2012 के अंदर, इनेक्ट किया गया था। और इसका मेन पर्पज़ ये था कि जो भी यहाँ पर आप कह सकते हो under the age of 18 years, यानी जो माइनर लोग हैं उनके अगर प्रति सेक्सुअल वायलेंस होता है, ठीक है, जो चाइल्ड हैं, बच्चे हैं, उनके प्रति अगर सेक्सुअल वायलेंस होता है तो उसके खिलाफ यहाँ पर ये एक्ट काम करता है। तो I hope आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। देखो नाम से ही पता चल रहा है प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन, तो बच्चों को यहाँ पर प्रोटेक्ट करना है फ्रॉम द सेक्सुअल ऑफेंसेस, तो उसकी वजह से इस एक्ट को लाया गया था। फिर 2019 में एक अमेंडमेंट भी हुआ था इस एक्ट के अंदर। ओके, नाउ यहाँ पर बा, बेसिकली बात ये हो रही है कि क्या हम लोग इस एक्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं टू पनिश टीनेजर्स, यानी कि अगर मान लो किसी माइनर ने ही यहाँ पर ये सेक्सुअल वायलेंस किया है तो हम लोग क्या उसके प्रति इस एक्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर ऐसा मुद्दा रखा गया है, सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर डिसाइड किया है कि अब ये एग्जामिन करा जाएगा कि हाँ ऐसा होना चाहिए नहीं होना चाहिए, और थोड़े बहुत यहाँ पर बातचीत होगी, फिर उसके बाद जो है आने वाले टाइम पे हम लोगों को कुछ नई चीज़ यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। देखो यहाँ पर एक केस भी बताया गया है जिसमें लड़का था 18 साल का और एक गर्ल थी 17 साल की, ठीक है। तो यहाँ पे अब यहाँ पर लड़के के द्वारा यहाँ पर ये सारी चीज़ें क्रिएट करी गई थी। अब यहाँ पर जो है इस तरीके से क्या हम लोग जो 18 ईयर का लड़का है या फिर 18 ईयर अंडर एज है, तो क्या हम लोग इसको यहाँ पर पनिशमेंट कर सकते हैं, इसको पनिश कर सकते हैं, जो टीन एज वाला लड़का है इसको पनिश कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली ये सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट इसको एग्जामिन करेगा, देखेगा हाँ क्या सिचुएशन है क्या नहीं है, फिर उसके बाद हम लोग आगे बात करने वाले हैं इसी चीज़ के बारे में। नाउ यहाँ पर याद रखना इस पोक्सो एक्ट के बारे में, ये क्या है पोक्सो एक्ट, ये मैंने आप लोगों को बता दिया। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे आता है एक और आर्टिकल, बात करी जा रही है रिसर्चर्स ने एक नई बटरफ्लाई की स्पीशीज़ को ढूंढ लिया है, एक नई प्रजाति मिल गई है। तो ग्रुप ऑफ लेपिडोप्टेरिस्ट, यहाँ पर इनके द्वारा देखा गया है एक स्पीशीज़ को। अब यहाँ पर जो हमारे पास इंडिया के अंदर काफ़ी सारी बटरफ्लाइज हैं, ठीक है, उसकी लिस्ट में एक नई बटरफ्लाई ऐड हो चुकी है। अब यहाँ पे जो ये स्पीशी है ये कौन सी है, ये है नेकाडुबा सिन्हाला रामास्वामी साडासिवन। यहाँ पे आप देख सकते हो ये नेकाडुबा सिन्हाला से याद रख सकते हो, ये एक स्पीशी है। अब यहाँ पे इसको डिस्कवर करा गया है कहाँ से, अगस्ती मलाई से, और ये कहाँ पर है? वेस्टर्न घाट में है, तो यहाँ से इसको डिस्कवर करा गया है। और आप देख पाओगे ये फर्स्ट टाइम है कि जो बटरफ्लाई स्पीशी को डिस्कवर करा गया है पूरे के पूरे इंडिया रिसर्च टीम के द्वारा from the Western Ghats. Okay, now यहाँ पे आपने एक वर्ड देखा होगा लेपिडोप्टेरिस्ट। अब ये लेपिडोप्टेरिस्ट कौन होते हैं? अ पर्सन हु स्टडीज और कलेक्ट्स बटरफ्लाइज एंड मॉथ्स, ठीक है, तो उनको हम लोग बोलते हैं जो कि बटरफ्लाइज को लेकर स्टडीज़ वगैरह करते हैं। तो यहाँ पे इनके ग्रुप ने इस बटरफ्लाई को ढूंढा है। ओके, तो ये नई स्पीशी कहाँ पे मिली है? अगस्ती हिमालय में, अगस्ती मलाई में मिली है। तो आप लोग यहाँ पर याद रखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए यहाँ पर ये बन जाता है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ पेज नंबर टेन पर आप देख पाओगे एक आर्टिकल ये दे रखा है, बोला गया है जो कोविशील्ड की शेल्फ लाइफ है उसको बढ़ा दिया जाए, नाइन मंथ्स तक कर दिया जाए। जो डीजीसीआई है उसने एक्सपेंड कर दिया है इस प्रेस्क्राइब टर्म को। देखो हुआ क्या है, पहले ना क्या हुआ करता था कि जो ये कोविशील्ड है, जो कोविशील्ड वैक्सीन है, ये आप कह सकते हो अस्ट्राजेनेका कोविड नाइन्टीन वैक्सीन, अब पहले इसका टर्म हुआ करता था थ्री मंथ्स का, ठीक है, कि तीन महीने तक जो है हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं, सॉरी सिक्स मंथ्स का, सिक्स मंथ्स का इसका टर्म होता था। नाउ अब क्या हुआ है, अब इसके टर्म को बढ़ा दिया गया है। बोला है यहाँ पर कि जो ये वैक्सीन है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो नाइन मंथ्स तक फ्रॉम इट्स मैन्युफैक्चर डेट, यानी कि आज अगर इसको मैन्युफैक्चर करा गया है तो आने वाले टाइम तक, आने वाले नवे महीने तक आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन पहले यहाँ पर ये सिक्स मंथ तक आ गया था, लेकिन अब यहाँ पर पूरी तरह से जो इंडिया के ड्रग रेगुलेटर हैं उन्होंने इस चीज़ को और अलाउ कर दिया है और यहाँ पर रिसर्चेस करके चीज़ों का पता लगाया है। ओके, तो आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आपको एक छोटा सा आइडिया यहाँ पर होना चाहिए। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। बात करी गई है Jaishankar says India backs Afghanistan and Taliban dialogue. अब यहाँ पे क्या हुआ है बेसिकली, अभी देखोगे ना ninth heart of Asia conference हुआ है ताजिकिस्तान के अंदर, तो उसमें जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं, कौन हैं, एक्सटर्नल अफेयर में, सॉरी एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब। तो इनके द्वारा बोला गया इंडिया जो है वो पूरी तरह से सपोर्ट करने वाला है अफगानिस्तान तालिबान डायलॉग को लेकर। ये अफगानिस्तान तालिबान क्या है तो आप लोगों को मालूम होगा, अफगानिस्तान के अंदर आज के टाइम पर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। कैसे, और आज के टाइम पर ये कोई नई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत पुरानी प्रॉब्लम है। अफगानिस्तान और तालिबान, देखो हुआ था क्या है यहाँ पर, अफगानिस्तान के अंदर एक तरफ है अफगानिस्तान गवर्नमेंट, अफगानिस्तान सरकार, दूसरी तरफ है तालिबान। तालिबान यहाँ पे एक मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन है। अब यहाँ पर आप देख पाओगे ना कि इन दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूट, काफ़ी ज़्यादा क्लैशेस देखने को मिलते हैं आपस में, ठीक है। अब ये लोग तालिबान चाहता है कि तालिबान कंट्रोल करे अफगानिस्तान को, तालिबान के हिसाब से जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है वो सारी चीज़ें हों। दूसरी तरफ अफगान सरकार चाहती है अपनी तरह से कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर इसी तरीके की प्रॉब्लम्स क्रिएट होती रहती है और दूसरी तरफ जो है तालिबान कि ये जो यहाँ के लोग हैं, ये सरकार के जो अफगान की गवर्नमेंट है वहाँ के सोल्जर्स वगैरह को भी मार देते हैं, ठीक है। इस तरीके की जो है प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हुई आ रही हैं काफ़ी लंबे समय से। नाउ सभी कंट्रीज़ जो है लगी पड़ी हैं कि इन दोनों के बीच में पीस आप कह सकते हो, आप कह सकते हो यहाँ पे शांति बन जाए, ठीक है।
पीस सेटलमेंट हो जाए, लेकिन अभी तक यहाँ पर कुछ ऐसा हो नहीं पाया है। तो आप देख पाओगे बेसिकली यहाँ पर बोला गया है कि जो इंडिया है वो पूरी तरह से सपोर्ट करेगा इंट्रा अफगान नेगोशिएशन नेगोशिएशंस को लेकर, यानी कि तालिबान से अफ़गानिस्तान की जो सरकार है उनसे नेगोशिएशंस अच्छे से हो जाएं, ठीक है, आपस में बातचीत हो जाए, ठीक है, शांति बनाई शांति बनाई जा सके, उसके लिए इंडिया सपोर्ट करने वाला है पूरी तरह से अफ़गानिस्तान को। आप देख पाओगे मिस्टर जयशंकर ने अटेंड करिए ये मीटिंग किसके साथ, along the foreign minister of 15 countries, 15 countries के और भी अलग अलग फॉरेन मिनिस्टर थे, उनके साथ ये मीटिंग अटेंड करी गई है। कौन कौन से थे वो? Afghanistan, Pakistan, Turkey, Iran, China, Russia, Saudi Arabia and the Central Asian states, ठीक है, ये सभी इस मीटिंग के अंदर थे। नाउ अगर हम बात करें तो ये क्या है, बोला ये क्या है, अगर यहाँ पर पीस प्रोसेस मेंटेन हो जाता है, if the peace process successful, यानी शांति बनाई जा सकती है, और अगर शांति बन गई वहाँ पर तो फिर दोनों को ही अपनी तरफ से, दोनों पार्टीज़ को कंटिन्यू करना पड़ेगा इसको, साथ ही इसमें कमिटमेंट करना पड़ेगा ताकि इस चीज़ को लेकर चल सकें। ये ना हो कि अभी यहाँ पे शांति हो जाए और फिर बाद में वापस ये प्रॉब्लम्स क्रिएट होने लगें। ओके, तो I hope आप लोगों को यहाँ पर ये अफगानिस्तान का इशू भी क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट आर्टिकल आता है ये वाला, बात करी जा रही है एम वी यानी कि motor vehicle tax rebate proposed for scrapping vehicles. आपको मालूम होगा हमारी सरकार स्क्रैपिंग व्हीकल पॉलिसी लेकर आई थी। इसमें क्या है कि देखो यहाँ पे एक तरफ है पर्सनल व्हीकल्स, एक तरफ है कमर्शियल व्हीकल्स। मैं आपको ऐसे ही बता देता हूँ, पर्सनल व्हीकल्स जैसे कि आपके हमारे जो भी पर्सनल व्हीकल्स हो गए, ठीक है, और दूसरी तरफ कमर्शियल व्हीकल्स। अब यहाँ पर जो भी बड़े बड़े ट्रक्स वगैरह हो गए जिनको सामान वगैरह जहाँ पे ढोया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि पर्सनल व्हीकल्स और जो है कमर्शियल व्हीकल्स के लिए हम स्क्रैपिंग पॉलिसी लेकर आए कि देखो अगर हमारा जो व्हीकल है वो पुराना हो जाता है तो क्या होगा, काफ़ी पुराना हो जाता है, 20 साल का और 15 साल का यहाँ पे डेटा दिया हुआ है। अगर इतना पुराना आपका जो व्हीकल हो जाता है, अगर आपका व्हीकल का फिर रजिस्टर आप कह सकते हो अनफिट है, यानी कि ज़्यादा पोल्यूशन वगैरह क्रिएट कर रहा है, व्हीकल पुराना हो चुका है। अब यहाँ पर क्या होगा, जब व्हीकल पुराना हो गया है तो उसको स्क्रैपिंग के लिए कबाड़ खाने में डाल दिया जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो अनफिट है और एनवायरनमेंट के लिए भी काफ़ी बड़ा खतरा है, ठीक है, एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाएगा क्योंकि उससे पोल्यूशन वगैरह भी, कार्बन एमिशन वगैरह भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो उसकी वजह से यहाँ पर क्या है कि जो मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवे है, इन्होंने यहाँ पर एक नोटिफिकेशन जारी किया, उसमें बताया कि यहाँ पर जो इसकी अभी व्हीकल स्क्रैपिंग के लिए जा रहा है, जो भी पुराने व्हीकल्स जो भी अपना स्क्रैपिंग के लिए भेज रहा है, कबाड़ खाने में भेज रहा है, ठीक है, तो उसको क्या होगा, उसको कंसेशन मिलेगा, एक छूट मिल जाएगी मोटर व्हीकल टैक्स के लिए, ठीक है, आपको टैक्स में छोटी सी छूट मिल जाएगी। अब इससे भी ज़्यादा फ़ायदा होगा, ठीक है, अब छूट मिल जाएगी तो लोग जो है वाकई में थोड़ा बहुत करवाएंगे और इससे थोड़ा बहुत हमें भी फ़ायदा होगा, ओके, कि जो एक तो एनवायरनमेंट को भी काफ़ी हद तक फ़ायदा होने वाला है, ठीक है। तो ये छूट जो है दी जाएगी, यहाँ पे ये बोला गया है, जो ड्राफ्ट यहाँ पर ये बोलता है 25% तक कंसेशन दिया जाएगा मोटर व्हीकल टैक्स के लिए फॉर नॉन ट्रांसपोर्टिंग व्हीकल। जो नॉन ट्रांसपोर्टिंग व्हीकल हैं, ठीक है, पर्सनल व्हीकल्स हैं, वहाँ पर 25% तक छूट मिलने वाली है और जो 15% छूट मिलने वाली है वो है ट्रांसपोर्टिंग व्हीकल्स के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। तो ओल्ड व्हीकल्स आपको अगर कोई पुराना है, अनफिट है, पर अगर आपने जो है उसको स्क्रैपिंग वगैरह करवा दी है। मतल-, मतलब कि जिसने भी अपने जो व्हीकल है उसको स्क्रैपिंग के लिए भेज दिया है अपने ओल्ड व्हीकल को, तो फिर क्या होगा, उसको थोड़ा बहुत छूट मिलने वाला है टैक्स के अंदर, मोटर व्हीकल टैक्स के अंदर। नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर ये जो आर्टिकल है इसमें मेरा पर्पज़ ये है मैं आप लोगों को ओसीआई के बारे में बता सकूँ, ठीक है, सिर्फ इतना पर्पज़ है। नाउ यहाँ पे बोला क्या गया है, जो ओसीआई कार्ड होल्डर्स हैं need not carry to old passport. अब से क्या होने वाला है, जो पीपल ऑफ इंडियन ओरिजिन है यानी overseas citizens of India OCI cards, अब उन्हें क्या होगा, अ, क्या करना है, अब उन्हें अपने जो पुराने वाले पासपोर्ट्स हैं उसको लेकर नहीं घूमना है। पहले उनको पह-, पुराने वाले पासपोर्ट्स भी लेकर चलना पड़ता था, ठीक है, expired passports for travel to India पहले रिक्वायरमेंट था इन चीज़ों का, लेकिन अब यहाँ पर उन चीज़ों की रिक्वायरमेंट नहीं है। अब ये ओसीआई क्या होते हैं, देखो ओवरसीज़ सिटीजनशिप ऑफ इंडिया, ये आप कह सकते हो, ये बेसिकली क्या है ना, एक स्टेटस दे दिया जाता है as not a citizenship does not guarantee the right to vote in Indian elections और होल्ड पब्लिक ऑफिसेस। यानी कि देखो क्या है कि ये जो ओसीआई होल्डर्स हैं ये इंडिया के, मान लो कि जैसे कोई पेरेंट्स हैं, मान लो ठीक है कोई पेरेंट्स हैं, आ, मैं आपको एग्जांपल के तौर पर समझाता हूँ तो ज़्यादा समझ में अच्छे से आएगा। मान लो ये दो पेरेंट्स हैं, अब यहाँ पर ये जो पेरेंट्स हैं इनका एक बच्चा है, ठीक है, अब यहाँ पर पेरेंट्स जो है इंडिया से बिलोंग करते हैं, अब इंडिया से तो बिलोंग करते हैं, अब ये पेरेंट्स जो हैं यहाँ पर आप कह सकते हो ये चले गए थे, मान लो कहीं भी चले गए, ठीक है, सऊदी अरब चले गए, कहीं भी चले गए मान लो, ठीक है, अब वहाँ पर ये लोग रह रहे हैं, अब इनका जो बच्चा है वहाँ पर रह रहा है, ठीक है। अब क्या होगा, अब ये जो इनके पेरेंट्स तो इंडिया से हैं ना, खासकर यहाँ पर देखना है, यहाँ पर, अ, ये देख पाओगे इंडिया से बिलोंग करते हैं, इसका डेटा वगैरह होगा, ठीक है। और यहाँ पर फिर क्या होगा, जो ये बंदा है ये, अ, एलिजिबल रहेगा ओसीआई कार्ड होल्डर के लिए, यानी कि इंडियन सिटीजनशिप के लिए, मतलब एक तरीके से इंडियन सिटीजनशिप नहीं। तो देखो जैसा मैंने अभी आपको समझाया कि वो जो लड़का है, ठीक है, वो लड़का क्या करेगा, यहाँ पर इंडिया में आना चाहता है अब, ठीक है, वो चला गया था पहले सऊदी अरब, कहीं भी चला गया था, तो अब इंडिया में आना चाहता है, तो उसके लिए ओसीआई कार्ड बन जाएगा, ठीक है, वो ओसीआई के थ्रू एलिजिबल हो जाएगा इंडिया में आने के लिए। ओके, अब यहाँ पे ओसीआई कार्ड के थ्रू इंडिया में आकर थोड़ा बहुत आप कह सकते हो ट्रेड वगैरह भी कर सकता है। नाउ ठीक है, तो I hope आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि जो लड़का है वो अब चाहता है कि यहाँ पर इंडिया में आकर कि हाँ उसको थोड़ा बहुत बिजनेस करना चाहिए, आकर रहना चाहिए इंडिया के अंदर, तो वो ओसीआई कार्ड के लिए अप्लाई कर सकता है। ओके, फिलहाल याद रखना है जो इन, इसके पेरेंट्स होंगे दोनों, वो बांग्लादेश और पाकिस्तान से बिलोंग नहीं करने चाहिए। ओके, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई जाती हैं ओसीआई कार्ड के अंदर। I hope आप लोग को ये क्लियर हो गया होगा। तो ओसीआई के बारे में पढ़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट था। नाउ आगे बढ़ते हैं, अब नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ चलते हैं और यहाँ पर आता है page number 13, that is world section. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। सबसे पहला आर्टिकल, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे, पहले हम लोग इस वाले आर्टिकल पर आते हैं। यहाँ पर बेसिकली बात करी गई है चाइना और श्रीलंका को लेकर। तो बेसिकली जो प्रेसिडेंट हैं जी जिनपिंग और जो है श्रीलंका के आ गए वो है गोतबया। अब यहाँ पर इन दोनों के बीच में आप देख पाओगे चाइना और श्रीलंका के बीच में जो रिलेशन है वो काफ़ी हद तक मेंटेन होते हुए आ रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख पाओगे चाइना ने बहुत सारे मेगा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स भी लगा रहे हैं, लगा रखे हैं और चाइना जो है बहुत सारे आप कह सकते हो लोन दे रखा है चाइना ने किसको, श्रीलंका को। और यहाँ पर उसी चीज़ को लेकर बात चीज़ बातचीत करी गई है कि इन दोनों की जो रिलेशंस है वो काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो चुके हैं और हो भी रहे हैं। और देखो यहाँ पे फिर प्रॉब्लम भी क्रिएट हो सकती है। चाइना का यहाँ पर एक रोल हमेशा सा ये रहा है कि वो कंट्रीज़ को क्या करता है, बहुत सारा lots of money, lots of loan provide करवा देता है और फिर उसके बाद उनको फंसा देता है डेट ट्रैप के अंदर। अब डेट ट्रैप के अंदर फंसा देता है, यानी कि अब आपको लोन तो दे मिल गया, अब क्या है, अब जो श्रीलंका उसको लोन चुकाएगा वो, अब लोन इतना हैवी हैवी अमाउंट का है कि लोन चुकाने के लिए भी लोन लेना पड़ रहा है। तो आप देख पाओगे कि इतना इतना लोन मिल रहा है, 180 मिलियन डॉलर का लोन, फिर उसके बाद 500 मिलियन डॉलर का लोन, इस तरीके के लोन्स यहाँ पर प्रोवाइड करवाए गए हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर्स लगवाए गए हैं। तो एक तरीके से जो रिलेशंस हैं वो चाइना के श्रीलंका के आपस में बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। ओके, इसके यहाँ पर एक थोड़ा सा रिलेशंस के बारे में यहाँ पर बताया गया ना। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में यहाँ पे म्यांमार के बारे में बताया गया। तो मैंने अभी आप लोगों को बताया म्यांमार के अंदर क्या चल रहा है बेसिकली, अभी पेज नंबर वन पे मैंने बताया था। तो उसी चीज़ को बोला गया है, जो वो प्रोटेस्ट है उस प्रोटेस्ट के अंदर काफ़ी हद तक लोगों की जान जा रही है। यहाँ पे 500 लोगों की जान चली गई है अभी तक उस प्रोटेस्ट के अंदर। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे आप देख पाओगे, इसमें क्या बोला गया है, इसमें बोला गया है अभी आप देख पाओगे जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं वो बांग्लादेश की दो दिन की विजिट पर गए थे और वहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट देखने को मिला। वो कहाँ पर किसकी वजह से, वो है हिफाजत ए इस्लाम। तो ये एक आप कह सकते हो ये जो ग्रुप है ये पूरा का पूरा बिहाइंड था, यानी कि ये जो प्रोटेस्ट हुआ है बांग्लादेश के अंदर, इस प्रोटेस्ट के पीछे ये वाला ग्रुप था, ठीक है। तो दो चार मुद्दे को लेकर यहाँ पर आप कह सकते हो चिढ़ा था, चिड़ापन था किस चीज़ को लेकर, जो सी ए ए है और ये सारी चीज़ें हैं उसकी वजह से भी यहाँ पर ये इतना बड़ा चीज़ देखने को मिली है। तो बेसिकली यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं है, एक छोटा सा आइडिया दे रखा है कि यहाँ पर जो अभी प्रोटेस्ट हुआ है कहाँ पर, बांग्लादेश के अंदर, और काफ़ी भयंकर प्रोटेस्ट हुआ है, तो उसमें उसके पीछे कौन था, उसके पीछे यहाँ पर हिफाजत ए इस्लाम ग्रुप था। आपके आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आपको एक छोटा सा आइडिया होना चाहिए इस चीज़ को लेकर। ओके, चलो फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं। ज़रूरी नहीं है कि सभी चीज़ सभी आर्टिकल जो है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो, ठीक है। रोज़ के न्यूज़पेपर में सभी चीज़ इंपॉर्टेंट हो गई तो फिर क्या करोगे, ठीक है। तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता देता हूँ और जो चीज़ें यहाँ पर जो आपको कम फोकस करना है वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पर बता देता हूँ। नाउ चलते हैं एडिटोरियल सेक्शन की तरफ। नाउ आज के चार एडिटोरियल हैं जिसको हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इंडिया बांग्लादेश के रिलेशंस के बारे में बातचीत करी गई है, फिर उसके बाद हम लोग बात करेंगे इकोनॉमिक ग्रोथ के बारे में और जो कोविड नाइन्टीन की वजह से जो जो प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई हैं उसको लेकर यहाँ पे बातचीत करी गई है। देन उसके बाद आई आई टीज़ को लेकर बातचीत करी गई है, क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, ठीक है। इस आर्टिकल को हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, मैं भी आपको बताऊंगा कैसे हमने डिस्कस किया है। तो सबसे पहला आर्टिकल बात करता है इंडिया और बांग्लादेश के रिलेशंस के बारे में। तो आज के टाइम पर आप देख पाओगे हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो विजिट पर गए थे बांग्लादेश की, और वहाँ पर रिस्पेक्ट दी, सेलिब्रेट भी किया फिफ्टियथ एनिवर्सरी किसकी, बांग्लादेश की, ठीक है, फिफ्टियथ एनिवर्सरी ऑफ इंडिपेंडेंस, ठीक है। आ, तो यहाँ पे बांग्लादेश का यहाँ पे सेलिब्रेट भी किया गया है। और इस आर्टिकल को मैंने डिस्कस किया था 26 मार्च को। 26 मार्च को बहुत ही डिटेल में इंडिया और बांग्लादेश के रिलेशंस को मैंने डिस्कस किए थे। चलो मैं अभी आपको आर्टिकल भी दिखा देता हूँ। 26 मार्च को एक आर्टिकल आया था, ठीक है, इसको मैं अभी आपको टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो आप देख पाओगे ये आर्टिकल था, इसके अंदर हमने डिटेल में बातचीत करी थी बांग्लादेश के और इंडिया के बारे में। तो आप देख पाओगे जो आज के टाइम पे अगर हम बात करें तो पहले तो शुरुआत में बांग्लादेश और इंडिया के रिलेशंस जो है काफ़ी हद तक लड़खड़ा रहे थे, अच्छे से कोऑपरेट नहीं कर पा रहे थे ये लोग। लेकिन उसके बाद पिछले कुछ दस सालों में जो है आपस में इंडिया और बांग्लादेश के रिलेशंस काफ़ी तेज़ी से ग्रो हुए हैं, कोऑपरेट कोऑपरेशन काफ़ी तेज़ी से ग्रो हुआ है। अगर हम बात करें जो ट्रेड, कनेक्टिविटी, एनर्जी सेक्टर हो गया, इन सभी चीज़ों में दोनों कंट्रीज़ ने काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रोथ पाई है। ओके, उसके बाद अगर हम बात बात करें तो बांग्लादेश आज के टाइम पर आप कह सकते हो आज के टाइम पर इंडिया का बिगेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है इन द साउथ एशिया, ठीक है। हम लोग जो है ट्रेड वगैरह काफ़ी ज़्यादा करते हैं बांग्लादेश के साथ, उसके साथ उसी के साथ हमारा जो कॉपरेशन वगैरह है वो काफ़ी बढ़ चुका है। रोड हो गया, रेलवे, ब्रिजेस, पोर्ट्स वगैरह से हमने आप कह सकते हो कंस्ट्रक्शन वगैरह करने की बातचीत करी है। कनेक्टिविटी हम लोग बढ़ा रहे हैं लगातार बांग्लादेश के साथ, काफ़ी सारा लाइन ऑफ क्रेडिट हम लोगों ने लोन्स वगैरह प्रोवाइड करवा रखे हैं। कनेक्टिविटी को बूस्ट करने के लिए अभी आप लोगों को मालूम है कि एक नया ब्रिज का भी इनॉग्रेशन करा गया है, मैत्री सेतु ब्रिज, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर इस रिलेशन के अंदर बताई गई हैं। नाउ दूसरी तरफ इन दोनों के रिलेशन में प्रॉब्लम्स किस चीज़ को लेकर क्रिएट होती है, वो होती है तीस्ता वाटर डिस्प्यूट को लेकर। जो तीस्ता वाटर आप कह सकते हो शेयरिंग है, तो इस चीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूट होता है और ये बहुत पहले से डिस्प्यूट चलता हुआ आ रहा है, आज तक ये रिजॉल्व ही नहीं हो पाया है, ठीक है। और उसके बाद दूसरा यहाँ पर इशू यह है कि जो बॉर्डर्स हैं बांग्लादेश और इंडिया के, वहाँ पर बहुत ज़्यादा लोगों की जान चली जाती है, मार दिया जाता है, ठीक है। तो उस चीज़ का भी यहाँ पर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट होती है। तो ये दो बेसिकली काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम्स हैं कहाँ पर, इन दोनों के रिलेशन के बीच में। और तीसरी प्रॉब्लम सी ए ए, आप कह सकते हो ये sorry N R C, national registration national register of citizens. तो यहाँ पर एन आर सी को लेकर ये प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी। यहाँ पर जब एन आर सी लागू करा गया तो बहुत सारे आप कह सकते हो कि बांग्लादेशीज़ हैं जिनको आप कह सकते हो प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई और यहाँ पर उनको लगा कि यहाँ पे उनको अलग कर दिया जा रहा है, तो इस तरह की प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। तो यहाँ पर I hope आप लोग को रिलेशन समझ में आ गए होंगे। यहाँ पर ये जो आर्टिकल है इसको मैं शेयर कर दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में, ठीक है। इसको हमने डिस्कस किया था छब्बीस मार्च में, तो वही सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। नाउ कंप्लीट, ठीक है, एक छोटा सा हमने आइडिया ले लिया है। नाउ उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में बात करते हैं। बोला जा रहा है India does not shine when only some gleam, यानी कि बहुत सारी कंट्रीज़ जब यहाँ पे शाइन कर रही हैं, बहुत सारी कंट्रीज़ अच्छे से ग्रो कर रही हैं, तो इंडिया ने यहाँ पर बिल्कुल भी अपनी ग्रोथ नहीं पाई है, इंडिया ने अपनी चमक नहीं दिखाई है। बात करी जा रही है आज के टाइम पर अगर हम बात करें तो देखो कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई हैं, लॉकडाउन लगा था और उसकी वजह से भी बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट हुई है इस नोवल कोरोना वायरस पैंडमिक की वजह से। बहुत सारे लोग हैं जिनके सर पे छत नहीं रही, जिनको खाना नहीं मिला, ठीक है, और पानी पी पीने के लिए पानी भी नहीं मिल पाया लोगों को, इस तरीके से प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी। उसी के साथ यहाँ पर देखने को मिलेगा आपको इंडिया के रैंक्स बताए गए हैं। जैसा कि आप देख पाओगे इंडिया का गोल ये है फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी की तरफ बढ़ने के लिए, लेकिन यहाँ पर अभी हम बात करें तो बहुत ही मुश्किल है कि हम लोग इस इकोनॉमी की तरफ जल्द से जल्द बढ़ पाएँ। दूसरी तरफ आप देख पाओगे जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स है उसके अंदर भारत का रैंक जो है वो 94 है 107 में से, यानी कि आप देख पाओगे लोग काफ़ी हद तक भूखे भी रहते हैं। 107 में से 94 रैंक है ग्लोबल हंगर इंडेक्स का। दूसरी तरफ अभी हाल ही में वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट आई थी, उसके अंदर देखने को मिला कि इंडिया की रैंक और भी ज़्यादा बुरी रही, यानी लोग वहाँ पर खुश नहीं हैं, लोगों को प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं उस वजह से खुश नहीं है। तो आप देख पाओगे यहाँ पर वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट के अंदर इंडिया की रैंक थी 153, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह की जो है प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, आप लोग देख पाओगे ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। और इंडिया मतलब कि बाकी सारी कंट्रीज़ जहाँ पर ग्रो कर रही हैं वहाँ पर इंडिया ग्रो नहीं कर पा रहा है। दूसरी तरफ इनइक्वालिटीज़ जो हैं वो काफ़ी हद तक बढ़ती हुई नज़र आ रही हैं, वो वाइडन हो चुकी हैं। अगर हम बात करें इन टर्म्स ऑफ मनी बात करी गई है, सबसे पहले तो पैंडमिक की वजह से कोविड नाइन्टीन पैंडमिक में जो स्टॉक मार्केट है वो बड़ा बेसिकली यहाँ पर बताया जा रहा है। अब जो भी स्टॉक मार्केटर थे, अब क्या हुआ है कि जो लोग रिच थे यानी रिचर लोग थे, अमीर थे, वो और ज़्यादा अमीर हो गए और जो गरीब थे वो और ज़्यादा गरीब हो गए। देखो यहाँ पे देखने को मिलेगा जो रिचर थे वो बिकेम एवर रिचर और उसके बाद जो पुअर थे वो उन्होंने आप कह सकते हो इंक्रीज हो चुके हैं, वो 75 मिलियन से वो भी बढ़ चुके हैं, ऐसा रिपोर्ट ने बताया है। ओके, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। उसके बाद माइग्रेंट वर्कर्स आप लोगों को मालूम है सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई है उनको। और अगर हम बात करें इंडियन इकॉनमी को यहाँ पर ग्रो करना पड़ेगा तो हम लोगों को आप कह सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा इनकम जनरेट करनी पड़ेंगी, ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना पड़ेगा इन लोगों के लिए। अदरवाइज़ जो है इकॉनमी ऐसी इसी तरीके से ग्रो करने वाली है और यहाँ पर इस तरीके से अगर हम लोग चलेंगे तो अपना गोल फाइव ट्रिलियन इकॉनमी का अचीव नहीं कर पाएंगे। और उसके बाद देख पाओगे इंडिया की रैंक है 120 out of 122 countries in water quality. Water quality यहाँ पर आप कह सकते हो क्वालिटी वाटर नहीं मिल पाता। प्लस एयर क्वालिटी की अगर हम बात करें तो 180 में से 179 रैंक है। ये आप देख पाओगे इस तरह की चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। तो मतलब कि काफ़ी हम लोग पीछे चल रहे हैं बहुत सारी कंट्रीज़ के अगर हम कंपैरिजन में देखें तो। और उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे इंडिया अर्जेंटली आज के टाइम पर ज़रूरत है कि हम नई नई चीज़ें, नई नई स्ट्रेटजी लेकर चलें अपनी ग्रोथ को पकड़ने के लिए, ठीक है। बहुत सारे फ्रेमवर्क्स लेकर चल सकते हैं, जैसे कि एनवायरनमेंट के हेल्थ के ऊपर ध्यान रखना है, ऑब्वियस ही बात है।
और आप कह सकते हो condition of societies, public services, यानी लोगों के लिए अपॉर्चुनिटीज़ इक्वल ट्रीट करना है लोगों को, लोगों के लिए अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ानी है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना है, इसी तरीके से हम लोग आगे बढ़ पाएंगे। अदरवाइज़ जो है यहाँ पर ऐसी चीज़ें चलती रहने वाली हैं, बार बार वही चीज़ को मेंशन करा गया है। ओके, तो यहाँ पर कोई ज़्यादा वो ऐसा नहीं है, लॉजिकल सा आर्टिकल है, इतना चीज़ें हम लोग ऑलरेडी डिस्कस करते हुए आ रहे हैं, तो I hope आप लोग को ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। नाउ एट द लास्ट वही वापस से वही चीज़ बताई गई कि फाइव ट्रिलियन अगर इकॉनमी अचीव करनी है तो आपको नई नई चीज़ें अपनाने पड़ेंगे, नई नई स्ट्रेटजीज लेकर चलनी पड़ेंगी। जहाँ पर बहुत सारी कंट्रीज शाइन कर रही हैं वहाँ पर इंडिया बिल्कुल भी शाइन नहीं कर रहा है, तो इसको लेकर आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। ओके, ये था आर्टिकल। उसके बाद आगे आर्टिकल में बात करते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल में बातचीत करी जा रही है आईआईटीज़ को लेकर, ठीक है। इस टाइप का आर्टिकल आया था 20 फरवरी को, तो 20 फरवरी को हमने इसको डिस्कस किया था, मुझे याद है, ठीक है, आप लोग जाकर देख सकते हो। फिलहाल तो आ, कोई बात नहीं, नहीं भी देखोगे तो यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। छोटा सा आइडिया लेते हैं यहाँ पर, आ, इसमें मतलब ज़्यादा डीप में डीपली नहीं जाएंगे, इसमें एक छोटा सा हम लोग ओवरव्यू लेने वाले हैं। बातचीत ये करी जा रही है, excellence in education depends on the quality of mentorship, not on the size और लोकेशन ऑफ कैंपसेस। यानी कि जो एजुकेशन का एक्सीलेंस है, एजुकेशन किस चीज़ के ऊपर डिपेंड करती है, क्वालिटी के ऊपर। मैटर ये नहीं करता कि आपका इंस्टीट्यूट बहुत बड़ा हो, ठीक है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का हो, तो ये सारी चीज़ें मैटर नहीं करती हैं। मैटर करता है कि आपने कितनी क्वालिटी वाली एजुकेशन दी है, है ना। तो यहाँ पर आप देख पाओगे आईआईटीज़ को लेकर बेसिकली टारगेट करा जा रहा है। 20 फरवरी को एक आर्टिकल आया था जिसका नाम था too many IITs unrealistic expectations. यानी कि आज के टाइम पर देखें तो आईआईटीज़ लगातार बढ़ते जा रहे हैं, हर टाइम पर नया आईआईटी बन रहा है, ठीक है, अब जो हर एरियाज़ में बनते हुए आ रहे हैं, तो इससे क्या हो रहा है, जो क्वालिटी है ना वो कम हो रही है, ठीक है, क्योंकि आईआईटी ज़्यादा से ज़्यादा बन रहे हैं, जो उसकी फिर क्वालिटी है, जो उसकी कदर है वो थोड़ी सी कम हो जा रही है। और प्लस दूसरी तरफ अगर हम बात करें अर्बन एरियाज़ की जगह रूरल एरियाज़ में भी बन रही है, तो उसकी वजह से यहाँ पर आप देख पाओगे प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। नाउ यहाँ पर आप लोग देख पाओगे बेसिकली यहाँ पर ये बोला जा रहा है एजुकेशन के लिए आप कह सकते हो साइज़ वगैरह कैंपसेस वगैरह की ज़रूरत नहीं है, क्वालिटी की ज़रूरत है। आप क्वालिटी प्रोवाइड करवाओ, ठीक है, तो ज़्यादा बेटर वहाँ पर होने वाला है। अगर यहाँ पर बात करें आईआईटी का मेन कोर फंक्शन क्या है, इंजीनियरिंग स्कूल्स यहाँ पर क्या करते हैं, सबसे पहले स्टूडेंट्स को गाइड करते हैं कि वो लोग डिस्कवर सकें, पहली बात तो उनको डिस्कवर करें अपना इंटरेस्ट साइंस और इंजीनियरिंग के अंदर, ठीक है। और उसके बाद स्टूडेंट्स को एंगेज करा जाता है, वो इंटरेक्शन करें टेक्नोलॉजी के साथ, सोसाइटी, इकोनॉमिक्स, एनवायरनमेंट। फिर उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो उनको स्टूडेंट्स को प्रिपेयर करा जाता है, वो अपने करियर के लिए काम करें, गैजेट्स वगैरह बनाएं, ठीक है। टेक्नोलॉजी को लेकर यहाँ पर खासकर वर्क करा जाता है, नई नई साइंस को डिस्कवर करें, बेसिकली ये कोर फंक्शन होता है। लेकिन यहाँ पर बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी क्रिएट होती हैं। आप देख पाओगे होता क्या है, वो सब चीज़ें तो छोड़ो, यहाँ पे होता क्या है, फैकल्टी की स्ट्रेंथ और जो स्टूडेंट की स्ट्रेंथ है वो ही मैच नहीं करती, ठीक है, प्रोपोर्शन इक्वल नहीं बैठ रहा है, यानी कि जो फैकल्टी की स्ट्रेंथ है वो यहाँ पर अच्छे से नहीं देखने को मिलेगी, यानी फैकल्टी का आप कह सकते हो रिक्रूटमेंट ही नहीं हो रहा है। अब रिक्रूटमेंट क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि सबसे पहली बात सैलरीज वगैरह बहुत ज़्यादा लो हैं यहाँ पर। अगर हम बात करें comparison to the international norms, तो बहुत सारी जो फैकल्टीज़ हैं वो डायरेक्टली इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ में जा रहे हैं, ठीक है, अब्रॉड में जा रहे हैं पढ़ाने। क्यों? क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा फैसिलिटीज़ मिल रही हैं, हम लोग यहाँ पर ज़्यादा फैसिलिटीज़ ही नहीं प्रोवाइड कर पा रहे हैं, तो अच्छी फैकल्टी नहीं आ पा रही है, अच्छी फैकल्टी नहीं आ पाएगी तो क्वालिटी एजुकेशन का नाम और निशान तो भूल ही जाओ, ठीक है। तो यहाँ पर फैकल्टीज़ वगैरह का भी अच्छी तरीके से आप कह सकते हो रिक्रूटमेंट वगैरह नहीं हो पा रहा है, तो उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। जो है फैकल्टीज़ बाहर जाकर पढ़ाने पढ़ाना स्टार्ट कर रही हैं, ठीक है, क्योंकि बाहर जाके उन्हें बहुत कुछ प्रोवाइड करवाया जा रहा है, बहुत कुछ वहाँ पर मिल रहा है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। उसके बाद प्रॉब्लम्स क्या क्रिएट होती है ना, जो फैकल्टी की है उसके साथ प्रॉब्लम ये क्रिएट होती है। सबसे पहले क्या होता है कि जो फैकल्टी है, इनफ फैकल्टी मेंबर्स को हायर कर लिया जाता है, उसके बाद यहाँ पर बर्डन उनके पास बहुत ज़्यादा हो जाता है कि उनको और भी ज़्यादा कैंटीन को रन करता है वहाँ यहाँ पर ये एडिशनल टास्क दे दिए जाते हैं कि आप लोगों को कैंटीन वगैरह को भी देखना है, ये सारी चीज़ों के ऊपर भी नज़र मारनी है, ठीक है। उसके बाद सेकंड प्रॉब्लम क्या हो जाती है, इनकंसिस्टेंसी, यानी कि आप एक बार हायर कर लेते हो उसके बाद आप बहुत लंबा समय हो जाता है, तो इनकंसिस्टेंसीज वगैरह भी काफ़ी हद तक देखने को मिल जाती है इस हायरिंग को लेकर, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर ये बोला गया है, अरे आप कह सकते हो इसके अंदर चेंजेस लाने ज़रूरी हैं, फैकल्टीज़ का रिक्रूटमेंट आपको अच्छे से करना पड़ेगा, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। अगर आपने फैकल्टीज़ का अच्छे से रिक्रूटमेंट नहीं किया है then उसके बाद क्वालिटी एजुकेशन की आप बात नहीं कर सकते, ठीक है। तो रिमोटनेस आज के टाइम पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम बात करें कि कहीं भी एरियाज़ पे, किसी भी एरिया में ये आई आई टीज़ वगैरह ओपन कर सकते हैं, लेकिन आपको उस चीज़ के ऊपर तो ध्यान रख देना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे रिमोटनेस कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, लेकिन आपको एक एक्सीलेंट एजुकेशन प्रोवाइड करवाना पड़ेगा। उसके लिए आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स को क्रिएट आप कह सकते हो टैकल करते हुए चलना पड़ेगा। उसमें से मेन प्रॉब्लम, पहली प्रॉब्लम और पहली और आखिरी प्रॉब्लम क्या है, रिक्रूटमेंट ऑफ फैकल्टी। आपको बेहतरीन फैकल्टी को रखना पड़ेगा। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। पेज नंबर सेवन पर आज का लास्ट आर्टिकल बात करता है आ रोड टू प्रोग्रेस के बारे में। वेमेन डेयरी फार्मर्स को लेकर बातचीत करी गई है, काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। देखो मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा, बोला ये जा रहा है। सबसे पहले हम लोग बातचीत करेंगे, देखो किस चीज़ को लेकर, देखो एट the last हम बात करेंगे, सबसे पहले यहाँ से शुरुआत करेंगे। जो वेमेन डेयरी फार्मर्स हैं वो काफ़ी हद तक ग्रो करी हैं। यहाँ पे उनका डेटा बताया गया है, जो वेमेन डेयरी फार्मर्स हैं उन्होंने दूध बेचकर करोड़ों रुपए कमा लिया है, ठीक है। मतलब कि उनको काम सिखा दो आप, ठीक है, थोड़ा सा ट्रेनिंग, थोड़ा सा सपोर्ट दे दो तो वो काफ़ी अच्छे से ग्रो कर जाती हैं वेमेन। तो आप देख पाओगे यहाँ पर डेटा के अंदर बताया गया। तो एक सेकेंड यहाँ पर आ, हाँ, अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं, एक स्टडी करी गई है इंटरनेशनल डेवलपमेंट रिसर्च सेंटर के द्वारा। इसने इंडिकेट करा जो 93% वेमेन फार्मर्स हैं उन्होंने रिसीव करी ट्रेनिंग, ठीक है, एक फाइनेंशियल सपोर्ट मिला और भाई सक्सेस बहुत ही ज़्यादा तगड़ी सक्सेस मिली है। मैं भी आप लोगों को आगे बताऊंगा, ठीक है। इन इनकी जो इनकम्स है वेमेन डेयरी फार्मर्स की, उनकी काफ़ी हद तक इंक्रीज़ हुई है। आप देख पाओगे एक लेटेस्ट डेटा ये बताता है मोर देन 1,90,000 जो डेयरी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं वो हैं कंट्री के अंदर।
जिसमें सिक्स मिलियन जो है विमेन मेंबर्स हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर स्टडी ये भी बताई जा रही है जो women dairy cooperative society members हैं अक्रॉस दी राजस्थान, उन्होंने इनकम जनरेशन देखने को मिला है वहाँ पर, जो मतलब राजस्थान के अंदर जो भी यहाँ पर वेमेन सोसाइटीज़ हैं लेकर, तो वेमेन की जो इनकम्स है वो काफ़ी हद तक जनरेट हुई है और इनकम जो है वो काफ़ी हद तक इंक्रीज़ हुई है। कैसे इंक्रीज़ हुई है देख पाओगे, थर्टी वन परसेंट तक जो वेमेन है उन्होंने अपने जो मिट्टी के घर थे उनको सीमेंट के अंदर बदल दिया है। थर्टी नाइन परसेंट तक जो कंस्ट्रक्टेड कंक्रीट शेड्स हैं वो बना दिए गए हैं अपने कैटल्स के लिए, ठीक है, अपने जो भी कैटल्स वगैरह पाल रखे हैं उन्होंने उसके लिए कंक्रीट के यहाँ पर बना दिया गया है, जो भी यहाँ पर जहाँ पर रहने के लिए बनाया है, ठीक है। तो यानी कि उनकी इनकम्स वगैरह काफ़ी हद तक इंक्रीज़ हो रही हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई है। ओके ना उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे आ, क्या बोला गया है एग्जैक्टली। आप यहाँ पर एक चीज़ हाँ एक चीज़ यहाँ पर आप देख पाओगे, एन डी डी बी इन्होंने बहुत बड़ा रोल प्ले किया, रोल प्ले किया है। उसके बाद यहाँ पे एक चीज़ और यह क्या है, अमूल डेयरी ने अमूल डेयरी ने एक लिस्ट रिलीज़ करी है जिसके अंदर बताया दस वेमेन डेयरी फार्मर्स जो कि मिलियनेयर बन गई हैं by selling milk to the to the company, ठीक है। यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर आप कह सकते हो उन्होंने मिल्क बेच बेच कर वो मिलियनेयर बन चुकी हैं। इस तरीके से अमूल डोरी अमूल डेयरी ने दस वीमेन को आप कह सकते हो लिस्ट बनाई है। आप देख सकते हो उन वीमेंस का थोड़ा बहुत स्टोरीज़ वगैरह भी बताई हैं, नाम भी बताया है, जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। उसके बाद ये बोला जा रहा है individual women dairy farmers are all the more remarkable for the fact that many of them have not had a formal education. जो ज़्यादातर वेमेंस है उनके पास कोई फॉर्मल एजुकेशन नहीं थी, लेकिन फिर भी एक उनको डायरेक्शन मिल गया, एक सपोर्ट मिल गया, तो उसकी वजह से इन्होंने आप कह सकते हो बुरा इतिहास ही रच दिया, ठीक है। अब ये मत सोचना दूध बेचना काफ़ी बढ़िया हो गया, ठीक है, लेकिन यहाँ पर <laughs> भाई हर कोई हर किसी चीज़ में परफेक्ट नहीं होता, लेकिन उसको अंदर कोई ना कोई क्वालिटी होती है, ठीक है। अपने अंदर की क्वालिटी देखो क्या है, <laughs> ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल नेक्स्ट आर्टिकल तो यहाँ पर कोई नहीं है, बहुत सारी स्टोरीज़ वगैरह यहाँ पे बताई गई हैं, बहुत सारी अलग अलग वुमेन की, तो उसको आप लोग ईजिली पढ़ सकते हो। तो यहाँ पे आप लोग देख पाओगे हेडिंग ही दे रखी है, बहुत सारे वेमेन डेयरी फार्मर्स के लिए जो कोऑपरेटिव्स हैं, यूनियंस हैं, वो काफ़ी बढ़िया रास्ता बने हैं फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए। यानी कि कुछ बहुत बहुत सारे ग्रुप्स हैं जो कि सपोर्ट प्रोवाइड करवाते हैं, जैसे मैंने भी आपको बताया जो ग्रुप्स हैं वो सपोर्ट प्रोवाइड करवा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि हाँ बिल्कुल सपोर्ट कौन दे रहा है, वो ग्रुप्स दे रहे हैं। तो बहुत सारे जो कोऑपरेटिव ग्रुप्स वगैरह हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क कर रहे हैं, यूनियंस काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क कर रहे हैं, और जिनको वेमेन को सपोर्ट भी मिल रहा है और वेमेन जो है वो ग्रो भी कर रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये बेसिकली आर्टिकल के अंदर बताया गया है। नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने न्यूज़पेपर एनालिसिस समाप्त। I hope आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। नाउ मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.